नमस्कार, गुड इवनिंग, अमिच शेकर ही है, और 17 अप्रील 2020 की तारिक, बड़ा ही डिफिकल्ड सा टॉपिक उठा लिया हमने, बट ये आपने से कई लोगी डिमांड थी, कि हम इसके बारे में बातचीत करें, और मुझे आज एक अपने बहुती, जिनको मैं काफी रिस्पेक के साथ देखता हूँ, उनकी फीडबेक मिली, कि हमारी जो टॉक है, वो काफी लंबी जा रही है, तो उनका सजेशन था कि इसको थोड़ा छोटा करें, और इंटराक्शन बढ़ाएं, तो मैं उससे तोड़ा स सवाल जवाब करने के कोशिश करेंगे, तो आज की जो टॉपिक है, ये इसके पीछे तो रही हिस्ट्री समझने के जरूरत है, तो ये हमने दो चार सोर्सिज उठाएं, और आज की जो हमारी बातचीत है, उसमें सबसे पहला जो एक इंपोर्टन सोर्स है, वो है ICMR, इंडि डॉक्टर्स का काम है, और ये डॉक्टरी सलाह नहीं है, बट हम क्या कर रहेंगे, हम उन चीजों की बात करेंगे, जो हमारे हाथ में है, जैसे हम अपने दिमाग को कैसे रखते हैं, हम अपने खाने में क्या कर सकते हैं, अपने लाइफ स्टाइल में क्या कर सकते हैं, वो द अगर आप डियाबिटिक हैं, हाथ उठाएं, बताएं, और आपके कुछ सवाल हैं, उनको पूछें, जो शायद आपके दिमाग में चल रहे हैं और आप अभी तक नहीं पूछ पाएं, मैं अक्सर ये बात अपनी हर ट्रेनिंग में बोलता हूं कि कोई सवाल बेवकुफी वा सवाल वो होता है, जो आपके दिमाग में रहता है, लेकिन आप नहीं पूछ पाते कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचेंगे, वो सब सोचने की जरूरत नहीं है, तो अपना हाई बोलिए अपनी तरफ से, अपना जो सवाल है, डियाबिटिक रिलेटेड वो लिखिए, आपके कुछ जो शंकाएं हैं, कुछ जो दिमाग में चल रहा है, उसको शेर कीजे, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा उसका एंसर देने की, तो इंडिन काउंसिल और मेडिकल रिसेर्च के अनुसार, एक डॉक्टर्स की पैनल ने रिसेर्च करके गाइडलाइन्स सिंड्रोम क्या होता है, बहुत सारी बीमारियों का संग्रह होता है, और इसके multiple etiology है, इसके एक कारण निर्धारित नहीं है, बहुत सारे कारण है इसके, इसमें chronic hyperglycemia देखी गई है, कि आदमी के शरीर में जो glucose का level है, जो की body को available हो रहा है, वो कम रहता है, ब्लड में करीर को जो use करने के लिए जो sugar मिल रहा है, वो बहुत ही कम होता है, इसमें क्या क्या disturb होता है, carbohydrate, fat और protein की जो metabolism है, वो disturb हो जाती है, और कारण क्या है इसके, ये दो तीरों की वज़े से होता है, या तो insulin secretion में defect है, पैंक्रियार जो है आपकी, वो insulin कम बना रही है, जरूरत स इसके long term complication के, अगर मान लिज़े diabetes है किसी को, और वो ज्यादे दिन तक चल गया, और उसका इलाज ठीक से नहीं हो पा रहा है, तो आंखों पे असर होता है, which we call retinopathy, kidneys पे nephropathy होता है, nervous system में, पूरे body में जो जुन-जुनाहाट होती है, और दूसरे neurogenerative diseases होते हैं, heart में हो इंडिया में कैसे क्या चल रहा है, तो भारत जो है, यह दुनिया का दूसरे number का top diabetic destination है, आप आप पूछेंगा number one कौन है, तो population needs आप से सोच लिजेए, तो चाइना जो है, वो number one है, diabetic population में, मैं आपको तोरे countries के नाम बताता हूं, तो number one China, number two India, number three US, Pakistan, number five Brazil, number six Mexico, तो भारत और पाकिस्तान पास पास क्यों चल रहे हैं, हलाकि दोनों की जो population है, उसमें बहुत फरक है, लेकिन lifestyle factors, हम क्या खा रहे हैं, उससे भी बहुत हद तक diabetes निर्धारीत होती, जो आज की बात में बड़ी इंट्रेस्टिंगली निकल के आ रही है, तो 2017 में भारत में 8 क करो diabetes के patient थे, और 2017 थी तो बढ़ी गई होगी, क्योंकि ये prevalence बढ़ रही है इसकी, और उमीद ये है कि 2045 तक जाते जाते हैं, ये संख्या 14 से 15 करोर population में पाई जाएगी, huge number, इसमें जो शहरी छेत्र हैं, जो urban areas हैं, वहाँ पे diabetes, 1970 में खाली 2% लोगों को थी, अभी वह बढ़के 20% हो गई है, 2017 की data है, गाउं के छेत्र में भी बढ़ रही है, और मेरा एक में एक और आप लोग भी ये बताएं कि, क्या ये diagnosis कम होने के वाद से गाउं में, ये screening कम होती है, इसलिए लोगों को पता नहीं चलता, कि उन्हें high blood sugar है, और जब तक आप डॉ सवाल हैं, कुछ तो आप सवाल को लिखें, कुछ शंकाएं हैं वो बताएं, और अगर आप मुझे अची तरह सुन पारें, तो भी बताएं, अभी diabetes दो type के होते हैं, type 1 और type 2, तो type 1 जो होता है, वो autoimmune कारणों से होता है, autoimmune मतलब कि आपके शरीर ने खुद से ही अपने pancreatic cells को destroy कर दिया, जो की insulin बनाते थे, अभी इसमें Dr. Michael Greger साहब है, जो nutritionfacts.org चलाते हैं, उनका बोलना है कि उन population में जहाँ type 1 डियाबेटी ज्यादा देखी गई है, उनमें dairy की consumption बहुत ज्यादा है, मैं repeat करता हूँ, जहाँ बच्चों को बच्चपन में बहुत ज्यादा दू दे रहे हैं, तो बच्चों के बाड़ी में insulin जा रहे हैं, कौन सी? बोवाइन insulin, जो गाई की insulin है, वो जा रहे है, जो भैस की insulin है, वो जा रहे है, और वो कर रहे हैं, confusion पैदा हमारे immune system को, कि एक तो यह तो बाहर का insulin है, उसमें क्या हो रहा है, कि उसको attack करने में, साथ के को destroy कर देते हैं, और यह बरी ही दुखद बात होती है, कि एक बाड़ type 1 diabetes आ गई, तो यह irreversible है, उस इंसान को, जिसको type 1 diabetes भगवान न करे किसी को हो, अगर उनको होती है, उनको जीवन भर बाहर से insulin देना पड़े है, type 2, हलाकि luckily, यह type 1 है, केवल 5% लोगों में होती है, और यह child onset diabetes भी बोलते हैं, बच्चों में होती है, type 2 जो है, जिसको diabetes melters बोलते हैं, यह 90-95-95 diabetes के patient इसी के शिकार होते हैं, और एक है, तो तीसरी है, वो है gestational diabetes, तो कुछ माताओं बहनों को, जब ही pregnant होते हैं, उसके दोरान diabetes, हलाकि कोई history नहीं रहेगी, फिर भी वो diabetes आ जाती ह है, और भी एक दो अलग प्रकार हैं, बट उतने जादे इंपोर्टन नहीं है, अभी ICMR के हिसाब से, तीन-चार कारण उन्होंने बताएं कि यह बढ़ क्यों रही है, lifestyle changes, one, second, urbanization, शहरी करन होना, तीसरा demography, हमारी एक genetic profiling भी है, और चौता है कि लोगों की उमर बढ़ रही है, तो उमर बढ़ने से भी body के complications बढ़के निकल के आते हैं, हाई पुसकर भाई, कैसे हैं आप, चवी भाई बोला है, I'm pre-diabetic, what should be the precautions, हम बिल्कुल precautions के उपर में आ रहे हैं, चवी भाई, और कुछ हम और भी, बहुत असान-असान tips की बात करेंगे हम, तो type 2 diabetes जो है, जिस होता क्यों है, insulin resistance से होता है, और इसमें कुछ हद तक insulin की जो production है, वो भी कम ज्यादा दीखी गई है, तो दो चीज़े, insulin resistance होना, और insulin के production उपर नीचे regulate होना, कल की बाद से आप याद रखे, insulin और glucagon का जो difference हम बात कर रहे थे, अगर आपकी body में continuously insulin के मात्रा बढ़ी है, तो धीरे-धीरे body resist करने लगती है उसको, और आप pre-diabetic, फिर diabetic हो जाते हैं, तो उसमें intermittent fasting का एक बहुत important role है, कि आप अपनी body को विराम देते हैं, तो insulin के levels कम होती है, और glucagon release होती है, जो कि body fat को तोरती है, मैं आज एक और ब्रांती यहाँ पर तोरने वाला हूँ, बहुत दो-चार चीज़े देखी गई, जो common है, एक पहली है, जो central obesity होती है, तो पेट के पास na apple type obesity जो इंडिया में देखी जाती है, और खासकर मर्दों में apple type होती है, और और तो पेर type बोलते हैं, तो उनके कमर के नीचे वजन जादा बढ़ना, और मर्द में दुबले पतले भी देखी गए, तो obesity है, central obesity, dyslipidemia है, जो कि आपके cholesterol की level से उपर नीचे हो गए, और साथ में तीसरी है hypertension, तो यह तीनों मिल करके chances होते हैं, कि diabetes होने के chances बढ़ जाए, एक और चीज़ जो commonly देखी गई है, ज्यादा तर diabetes के मरीज, overweight होते हैं, या obese होते हैं, और मतलब जितनी आ आगे बात करें, recommended क्या क्या चीज़ें हैं, और मैं ICMR की जो guidelines है, मैं आपके साथ share कर लूँगा, जो मैंने download करके रखी है, हला कि अभी एक नई चीज़ देखने को आ गई है, कि जिन लोगों की body mask index भी कम है, दूबले पतले हैं, देखने से ठीक ठाक लग रहे हैं, उनमें आज कल diabetes निकल के आरे, 30 साल की उमर में, तो ये obesity, बाकी सब फंडे, इसको इसके पीछे दूसरा भी region है, जिसके बारे में आज बात करने वाल है कि क्यो diabetes हो रही है, उन लोगों में, तो एक चीज़ है, जो इसको बोलते है, Asian Indian Phenotype, जो हमारी जो प्रकिरती है, जिस तरह के ह है, तो खासकर Asians में, और जो हम Indian जो origin के लोग है, इसमें diabetes की propensity ज्यादा देखी गई है, हमारी भले ही BMI कम हो, लेकिन जो fat का ratio है as compared to a Caucasian, जो अंग्रेज लोग होते, लंबे, तगडे होते हैं, उनकी body में fat कम होता है, भले हम से ज्यादा heavily built हो, बट हमारी body में fat ज्यादा हो होते हैं, तो इतिहास में भारत ने बहुत सारे अकाल देखे हैं, तो हमारी body न, वो अकाल से इस तरह से प्रतारित है, PTSD हो गया है, कि वो जबी भी extra calorie मिलती है, तो हम उसको संभालने में बड़े ही efficient है, तो यह thrifty gene की बात है, कि बाकी दूसरे जो race की लोग है, वो खाएं, तो उनकी body को उतनी मोटापा नहीं लगती है, जितनी हमें लगती है, और आगे हम एक और बात करेंगे के कभी दूसरे दिन की topic में, कि वात, पित और कफ जो हिंडिन, अमारी जो Ayurveda है हो, उसके हिसाब से body types क्या होते है, और metabolism कैसे effect होती है, बड़ी interesting science है वो, हम बात history है diabetes की, अगर आपकी BMI, जो body mask index है, वो 23 के उपर है, 23 kg per meter square, तो आपको check करना चाहिए, अगर आपकी कमर 90 cm से ज़्यादा अगर आप मर्द हैं तो, और अगर और आपकी 80 cm से ज़्यादा है, तो आपको test कराते रहना चाहिए, hypertension, अगर आपकी blood pressure 130 by 80 mmHg के उपर है, तो भी आपके risk बढ़ती है, dyslipidemia, अगर आपकी cholesterol के उपर नीचे levels है, तो भी आप risk बढ़ जाती है, sedentary, physical, I mean, खाली बैठे रहते हैं, कुछ walking नहीं होती है, exercise नहीं होती है, तो आपके risk factor बढ़ रहे हैं, अगर आपको gestational diabetes हुई है, बच्पन, I mean, बच्चे के पैदाईश के द chances हो सकते हैं, cardiovascular disc, जिनको ischemic heart disease हुई है, heart attack आये हैं, कभी या brain stroke वगएर हुए हैं, तो इस सब indications हैं, उन लोगों में diabetes होने की chances हैं, underlying चल रहा होगा, PCOS, polycystic ovarian syndrome, जिन ladies में हैं, उन में आगे diabetes होने के chances ज्यादा होते हैं, thank you Saurab, thanks for your encouragement, अभी देखे, तो चार चीजे हैं ज fasting blood sugar जो हम check करते हैं, तो उसमें एक है, normal क्या है, pre-diabetic क्या है, और diabetic क्या है, मुझे quickly बात करते हैं, तो अगर आपकी WHO के हिसाब से, अगर आपकी blood sugar 110 से नीचे है, और ADA American Diabetic Association बोलती है, 100 से नीचे है, तो आप fit है, ठीक है, अगर 100 से ले करके 110 से 125 तक आप blood sugar आ रहे हैं, आ और अगर 125 से जादा हो गई blood sugar तो मतलब आप तो पका diabetic है, कुछ glucose लेने के 2 घंटे बाद जो post-prandil जो check किया गया है, उसमें normal अगर 140 लेवल आपकी जो sugar लेवल आ रहे हैं, तो normal है, 140 से 199 आप pre-diabetic हैं, और अगर आपकी जो खाने के बाद जो blood sugar लेवल 200 के उपर जारी है, मतलब diabetes वक्का है, इन समय से एक HbA1c जो आज कल glycated hemoglobin होता है, जो कि एक pattern देखता है कि 30 दिन में, 60 दिन में आपकी body में कितना extra sugar रहा है, तो 5.7% से नीचे अगर आपकी HbA1c है, तो आप normal है, 5.7 से 6.4 तक बोला गया है, वो pre-diabetic है, और अगर आपने 6.5 इक्वल या उससे cross कर लिया, तो वो diabetes मानी जाती है, HbA1c level, और कभी भी अगर आपके random जो blood sugar आपने test कराई, और वो 200 के उपर आ रही है, तो निशित तोर पर ये diabetes के लक्षन है, अभी diabetes, लोगों को कौन से symptoms क्या आ रहे हैं, जो मुझे मालूम है, आप सब लोगों को अक्सर मालूम हो उसका, osmotic symptoms में आते हैं, polyuria, polydipsia, ज्यादा पेशाब होना, ज्यादा प्यास लगना, दूसरा, weight loss होना, हलाकि आपको भूख हमेशा लगी रहे हैं, क्या बहुत खा रहे हैं, फिर भी शरीर में लेग रहा है, वजन कम हो रहा है, tiredness and weakness, थकान महसूस करना, कबजोरी महसूस करना, recurrent urogenital infections पेशाब में और पेशाब का रास्ता है, उसमें infections बार बार होते रहना ये भी देखा गया है, कोई घाव हो, कुछ cut fat जाये, तो जल्दी हीलना होना, ये भी high sugar के लक्षन है, हलाकि surprising बात ये है, कि more than 50% of diabetic people have no symptoms, तो ये symptoms जिनको दिख गया, वो सुधर सकते हैं बाकी लोगों में symptoms तो दिखते ही नहीं, ये हो गए बात ICMR की, और अभी हम जो बात करने वाले हैं, जिसमें मैं बहुत excited हूं आपसे बात करने में, ये है basis, dr. Michael Greger है, उनके जो बात चीत है, किताबें हैं, वीडियोज हैं, उनसे लिया हुआ है, dr. Michael Greger हैं कौन मैं आज जर काम कर चुके हैं, American College of Lifestyle Medicine के founding member हैं ये, graduate है Cornell University और Tufts University से, इन्होंने किताबें लिखी हैं, How Not to Die, How Not to Die Cookbook, and How Not to Diet, इनकी जो वेबसाइट है, www.nutritionfacts.org, मैं recommend करूंग, आप जाएं उसे चेक करें, fantastic resources, और dr. साब majorly, mostly plant-based food की बात करते हैं, मैं उनसे 99% सहमत हूँ, अभी जो नई जानकारी आई है, तो उसमें मुझे ये भी मालूम पड़ा, कि कुछ हद तक जो animal proteins हैं, वो भी इनसान के overall खाने में रहने चाहिए, डॉक्टर साब पूरी तरह से ना करने बोलते हैं, तो अभी हम बीच का रास्त लेक्षा हैं, जिसमें आपको हम बताते हैं और लाइट तो हम बात करें थे, डॉक्टर ग्रिगर साब की, और मैंने उनकी बहुत सारे तीनों की तीनों किताबे पढ़ी हुए हैं, बहुत सारे वीडियोस देखे हैं उनके, और उनसे जो प्रभाविद हो करके जो lifestyle changes किये, वो खाफी हद तक मजदार हैं, और उसके अस असर भी आपको दिखते हैं काफी, तो उनकी जो किताब है, how not to die, उसमें एक chapter how not to die from diabetes, thank you Vicky for the confirmation, तो मैं उसी किताब से कुछ बात हैं आपको interesting बताना चाहूंगा, यह diabetes word जो है, यह ग्रीक शब्द है, diabetes और mellitus दोनों के मिला के, diabetes mellitus है, diabetes का मतलब होता है, किसी साइफन के पास करना, और mellitus का मतलब होता है, शहद के तरह से मीठा, sweet, मतलब इसमें क्या हो रहा है, कि आपके sugar level जो है, खून में, वो बहुत बहुत जादा बढ़ जाते हैं, यहां तक कि जो pancreas है, वो या तो insulin पूरा बना नहीं पा रहे है, या फिर हमारी body insulin resistant हो गई है, इसमें क् kidney उसको filter नहीं कर पाते हैं, और नतीजतन पेशाब में चीनी निकलना चालू हो जाता है, तो जो diabetic लोग हैं, अगर वो बाहर में पेशाब करें, तो उस पर चीटियां लग जाती है, मधू मेह, हिंदी में भी बूलता है न, और जब तक lab test नहीं थे, तो कैसे पता करना है कि diabetic है आदमी, तो जो urine test करते थे, तो जिन लोगो diabetes होती थी, उनकी जो पेशाब है, वो शहद के जैसी मिठी होती है, ऐसा लिखा गया है किताब के अंदर, तो अभी कारण क्या है, insulin resistance होने के, तो अभी ये बहुत interesting topic है, ध्यान से आप लोग सुनें इसको, 1927 में एक study हुई थ के दो group बनाए, एक group को very high content fat दिया, खूब सारा mutton, chicken, butter, eggs, खूब खिलाए, और साथ में बहुत सारा fried चीज भी खिलाया, और दूसरे group को normal खाना खिलाया, plant-based खाना खिलाया, तो जिन लोगों को बहुत ही high fat content वाला खाना खिलाया गया, उनमें sugar level अगले 10 दिन के अंदर में डबल हो गई, और उनके जो insulin sensitivity थी, वो कम होने लगए, तो अभी तक हमें क्या बताया गया है, कि आप चीनी consume कर रहे है, आपकी insulin कम बन रही है, इसकी वैसे आपको diabetes हो रहा है, वाट डॉक्टर माइकल गरगर साब का कहना है, कि diabetes is caused because of free flowing fat in your blood, आपकी body में जब याप बहुत fat rich चीजे खा रहे हैं, बहुत सारा तेल खा रहे हैं, बहुत सारा animal food खा रहे हैं, अभी cholesterol हम बात करें, तो cholesterol आती कहां से है, तो यह kevel और kevel animal sources से आती है, तो या तो दूद से आती है, या chicken से आती है, या mutton से या fish से आती है, plant में cholesterol नहीं होता है, ठीक है, तो जब ही आपकी बॉडी में फैट की कंटेंट डर गई, काफी सारी फैट चल रही है, हाई बाला, हाई अभिनव जी, थैंक यू शभी भाई, तो जभी बॉडी में फ्री फ्लोइंग फैट बढ़ जाती है, वो क्या कर रहा है, कि वो जाके इंसिलिंज रेसेप्टर्स होते हैं, अभी एक और चीज़ देखी गई है, कि हाई एकसेस बॉडी फैट इस बिग रिस्क फैक्टर, दूसरी एक और चीज़, जिन लोगं में डाइबिटीज पाई गई है, 90% लोग ओवर वेट होते हैं, 90% पीपल और ओवर, तो आपका जो वेट है, वो एक बहुत बार इंडिकेटर है, कि आपको डाइबिटीज होगी, क्या होने के चांसेज हैं, अभी एक और चीज़, जो हमारी शरीर में फैट के सेल्स होते हैं, वो लिमिटेड होते हैं, वो नए-नए नहीं बनते रहते हैं, तो जभी आपके फैट के सेल्स लिमिटेड हैं, बट आप बहुत ज्यादा इंसलिन क्या करते हैं, fat deposit करती जा रही है, fat deposit जो हो रही है, तो fat cells लंबे होते जा रहे हैं, एक limit आती हों कि उसके बाद वो क्या करते हैं, वो fat leech करना चालू करते हो, तो आपके खून में blood circulation में fat जो है, वो free flowing हो जाता है, और वो जाकर क्या करता है, अपके insulin receptors को block करता है, clogging the insulin receptor, और जो insulin signal जो मिलना चाहिए cell को, वो मिलना बंद हो जाता है, तो एक और चीज़ देखी गई है, कि जो बहुती मोटे लोग हैं, वो अपना खाना दिरे-दिरे ठीक भी करते हैं, तो भी जब तक उनकी obesity कम नहीं होती है, तो उनकी body में इतना excessive fat पहले से ही है, कि चाहे वो vegetarian खाना खा रहा हो, plant-based खाना खा रहा हो, फिर भी जब तक वजन कमना हो, तब तक it can continue to leach fat in the blood from the stored visceral fat. अभी या चिंता की बात है. So, yes Bala, what I was saying is that, the people who are obese, their fat continues to leach out from the fat cells because fat cells have a limited capability to hold fat but when it becomes excessive, it starts releasing in the bloodstream because of which the insulin receptors on the cells are getting blocked, insulin signals are getting blocked and insulin doesn't work. हलाके, अभी उपाहे क्या है इसके, मैं एक छोटा सा instance आप से शेर करना चाहूँगा, जब यह plant-based diet पे जाते हैं, 89,000 California citizens को test किया गया, 89,000, it's a good number. So those who are flexitarian, जो कि सब कुछ खाते थे, milajula के खाते थे, उन में diabetes, versus who, जो कि पूरी तरह से animal food ही खाते हैं, only mutton, chicken, beef, dairy, not taking, vegetable नहीं खा रहे हैं, fiber वाले चीज़े नहीं खा रहे हैं, versus them, flexitarian जो तोरी-तोरी सब चीज मिला के खा रहे थे, they cut their risk of diabetes by 28%, okay? Those who cut all the meat, chicken, beef, अतब red meat, साडे हाट आदे, and only eating fish, they reduce their chance of diabetes by 50%. I'll repeat, people who cut the meat and chicken from their diet, they reduce their risk by 50% by just being on plant-based food and fish and dairy. Those who cut all meat, including fish also, they reduce their risk by 61%. I'm talking 89,000 Californians. जिन लोगो ने इवन एग और डेरी को भी हटा दिया, they cut their risk of diabetes by 78%. तो अगर आपके खाने से, आप, if you remove dairy, दूद, दूद से रिलेटेद चीजें, चिकन, मतन, फिश, आपकी diabetes के रिस्क 78% कम हो जाती है. अब मैं आप, I'm not saying that you stop eating whatever you wanted to eat, eat, but kindly ensure 90% आपका जो खाना है, वो प्लांट बेस्ट होना चाहिए. 10% keep it for dairy, keep it for others. If you can stop that 10% also, fantastic. All right? In fact, when you start eating plant-based, एक और चीज़ देखेगे, जो वीगन है, जो पूरी तरह से avoid करते है, animal proteins खाना, और मैं diabetes के levels बहुत-बहुत कम देखेगे हैं. I know of, चवी भाई, eggs also is asked to reduce, and even ICMR is saying that you shouldn't be eating more than alternate days पे एक अंडा खालिया, which is okay. So don't make it a daily habit. By the way guys, I have also got a Eat Right book, which I downloaded from Eat Right India. So I will be sharing that with you. So egg also in moderation. Not more than one single egg per day. If you must, but otherwise you can also avoid that. so even people who turned from animal based primarily food to plant-based and they started eating more taking more food but still their weight started reducing because what is reduced your fat intake is reducing drastically we'll talk later so diet is the biggest contributing factor to diabetes so i'm repeating friends if you have diabetes in your family or father you don't do that you are going to have diabetes running in your blood node in fact dr. gregor's book two people identical twins one both have similar kind of genes but if they keep their food and their lifestyle plus also don't forget the science of epigenetics after all these factors what matters from here is there i have i met people i have met people uh jinko uh meri se bhi chote america hain aur wo hamisha se pahle se maan ke hai ki uh 35 saal ke ho ga to diabetes to honi hai and i was like why kisnye bada hai apko but was certain i believe i honki ki na 30 sua to ho ga ek 30 saal cross karliya to pete to nikal na chahiye huh or khane mein harbar ekto heavy khana bahar joan hotels me or baki jake khata hai itani cream hoti us me itana fat itana butter tasty banane ke liye bahut si cheezeh milai jati hai wo khane ke baad bhi which itself has got lots of calories and fat and sugar us ke baad bhi deserts pe loge chale hi jate hai toh ek chini ka bhi combination ek bhoati uh dangerous sa hai i think diabetes doesn't find in animals because they eat plant-based food is it true sir very very true very very true or yeh aapne mujhe sochne pe majbour kar diya hai durgish ji ki dhekhana padega mujhe ki obesity or diabetes hai chuhon mein toh diabetes hamne kara ke dekhi hai ki abun ko agar if you uh chuhon ka group lelene or usko high fat diet pe ndale dekhiya usma diabetes aa jati hai thik hai toh wo toh test already ho chukia so there is another doctor by the name dr neil bernard aa joh MD hain aur unki site hai physician committee for responsible medicine pcrm me chahonga aap a link bhi share kareun ga unki website pe jayen so dr neil bernard jo hai uh unhuna te kitaab likhi hai reverse diabetes reverse diabetes unki diet plan mein and wo 100% plant-based diet khani ki baad karte hai you can reverse diabetes in fact let me tell you a story so i was having a meeting or is meeting me a coffee senior uh a company ke joe head thai woe ahi huye thai aur hamne unko offer kia toh humare haa office mein joe meetings ke doraan uh juices rakhye thay lassi thi chas thi and i man unko bola toh ham toh yis chas matlab the best drink possible ever lassi khamal ki chiz hai lassi toh hamayi sa peeing saktayin toh man ko chas offer kia tunnet nahi fruit juice offer kia aap nai hali לע Sara Originika eachoni ja hai he said nahi naii ma ma hai ammaete sport diya starsi canada eat the plant was his favorite fruit which doctors never allowed him to eat now he was eating jackfruit and having a normal lifestyle had reduced insulin and where it was taking some little amount of metformin and he was maintaining a very good he said his energy level has never been good so if you go and check on dr. Neal Barnard's website you will find so many success stories or dr. Michael Gregory website baby joby diabetic log you can see a difference there is there any Indian doctor also who has done any research on diabetes yes sir what sorry doctors and in fact I'm so glad to tell you that so many doctors have started asking their patients who are obese and diabetic job what motivated by a baby ticker or bold rack to vegan hoja the map if you don't want to go to a plant based on your diet after eating a 90% plant based on your diet automatically dependents on your diet and your diet and your diet and your diet and your diet limit high fat food recommendation eat low glycemic index food जो चीज़े धीरे-धीरे पचती हैं, जैसे मोटा आनाज है, नट्स हैं, सीड्स हैं, उसको लेने की बात की गई है, 40 ग्राम अफ फाइबर पर डे इंशोर करना, वो आटोमेटिक आपके ब्लड शुगर रेगुलेशन में बहुत-बहुत फाइबर मदद करती है, एक study थी, epic panacea करके, उसमें देखा गया कि जो animal foods है, उसमें सबसे ज़्यादा fatening कौन सी है, सबसे ज़्यादा fat किस चीज़ को खाने से आता है, वो है chicken, अभी example बताऊँगा, एक 100 साल पहले जो chicken थी, उसका एक जो portion था, उस एक portion में 16 calorie के बराबर fat होता था, अभी that is equivalent to 200 calorie of fat, one portion, fat content in one serving has increased from 2 gram to 23 grams, so chicken को सबसे ज़्यादा fatening चीज़ बोला गया है, सबसे ज़्यादा मोटा करती है chicken, अभी है कि जो भी लोग है, आप में से बहुत सारे हैं, जो normal है, बट आपको diabetic नहीं बनना है, तो आपको खाने में क्या चीज़े ज़्यादा खानी चाहिए, तो बहुत सिंपल recommendation है, legumes, डाल, beans, whole grain, जो भी डाल हैं हमारे, बूंग डाल, चना डाल, उरत डाल, जो डाल हमारे खाने में जितना लेके हैं, और एक और चीज़ देखी गए, जो डाल जो हैं, खासका चना डाल हैं, यह prebiotic होते हैं, तो अंदर जाके हमारी gut bacteria को भी यह काफी improve करते हैं, और gut bacteria का diabetes से भी connection है, तो मैंने आपको बताया था कि जो diabetic rat हैं, उनकी जो poop लेके एक normal rat के अंदर डाले गए, तो वो diabetic हो गया था, तो अभी तक वो एक अलग science है, जो हम नहीं समझ पाए हैं, कि gut का microbiome का उसका क्या है, बट हम ऐसी चीज़़ खा सकते हैं, which is helpful for our microbiome, जो हमारे gut को अच्छा करें, तो उसमें fermented food और legumes बहुत ज़्यादा काम करते हैं, चवी भाई पूछ रहे हैं, does avoiding wheat and rice can be good idea too, चवी भाई यहाँ पर wheat avoid करने की बात, उसमें gluten आ रहा है, बहुत सारे लोगों को, उससे काफी हद तक यह देखा गया है, कि c-lake diseases, पेट की और constipation related वीमारियां हो रही है, हलाकि brown rice, आपको even जो south के भी doctors है, diabetics है, diabetologist है, वो बताते हैं कि brown rice is good, तो wheat भी, मतलब मोटा मोटा जो खुर्दरा है, जिसमें chokar मिला हुआ हो, वो मोटा आटा इस्तेमाल कर सकते हैं, हलाकि carbohydrates पे बहुत ज़्यादा fat कम करना है, carbohydrate भी कम करना है, बढ़ाना क्या है, vegetables बढ़ाने है, fruits का intake बढ़ाना है, ठीक है, दाल बढ़ाना है, carbs कम करने हैं थोड़े, जब यह प्री-diabetic हैं, तो carbs आपको थोड़े कम करने हैं, अगर आप सारे का सारे अनिमल प्रोड़क्स अवाइड कर पाएं, including dairy, तो बहुत अच्छी बात है, आप immediate फरक देखेंगे, खासकर जो diabetic हैं, अगर उनने इसको try के कोशिश की, तो आपको ज़रूर immediate फरक आएगा, कुछ है, guidelines जो कि आपको, डॉक्टर माइकल गरिगर की website पे भी मिलेंगे, और PCRM पे भी मिलेंगे, कि खाने में कौन सी कौन सी चीज़ें आपको, बट मोटा मोटा, मैं जो यह आपको बता रहूं यही है, अगर आप अपनी खाने में, animal based protein कम करते हैं, और fat कम करते हैं, तो दो-चार अलग benefit देखे गया है, मोटापा कम हो जाता है लोगों का, hypertension कम हो जाता है, lipid levels normalized होते हैं, cardiovascular risk कम हो जाते हैं, overall मरने का risk कम हो जाता है, और cancer का risk भी कम हो जाता है, तो इतने सारे फायदे एक साथ देखे गया है, अब diabetes को जो complication है, उस complication में एक है kidney failure, तो जिन लोगों में देखा गया, कि उनकी diabetes के level बढ़े हुए थे, sugar level बढ़े थे, और उनकी kidney दीरे-दीरे deteriorate हो रहे थी, बर जब उनने plant-based diet पे switch किया, kidney भी दीरे-दीरे अपने normal function को पा गई, और ये चमतकार ही है, अधरवाइस, डॉक्टर गिरगर साब का बोलना है, कि ये ज़्यादा तक diabetic लोग dialysis तक नहीं पहुँचते, उसके पहले ही मर जाते हैं, अब diabetes के side effects क्या हैं, आप मैं मोटा-मोटा एक समझाने की कोशिश करूँगा, before we close the topic, अगर आपे वो सवाल होतो, हमारे बोडी में 4 vital organs है, एक तो brain है हमारा, फिर आखे हैं जो रेटिना होती है, फिर इसके बाद heart है, और 4 है kidney, अब इसको vital organs क्यों बोल रहे हैं, वाई vital organs, बिकॉस ये, ये दिकेन नॉट सर्वाइब, without the supply of, continuous supply of oxygen and nutrition, I am repeating, इनको continuous supply of nutrition, और साथ के साथ oxygen चाहिए, तो अगर आपकी brain को थोड़ी समय के लिए भी, खून मिलना और oxygen मिलना कम होता है, immediate hypoglycemia और उसके बाद brain cells मरने लगते हैं, similarly for retina, retinopathy होती है, similarly for heart, heart में अगर खून नहीं मिलना है, ischemic heart disease, heart attack जो होता है, और kidney में, अगर बराबर मात्रा में, खून और nutrition नहीं मिल रहा है, तो kidney में nephropathी होती है, और जो cells मर गए एक बार, वो दुबार regenerate नहीं होते हैं, आपका liver cell मर जाए, वो वापिस regenerate हो जाता है, बट ये kidney में नहीं होता है, अभी diabetes में क्या हो रहा है, जो कि hypertension में भी होता है, तो hypertension में भी चारो अंग प्रभावित होते हैं, और diabetes में भी कारण ये है, कि जब आपकी blood pressure जादा हो जाती है, तो जो आपके जो organs है, वहाँ तक जो खून पहुँचाती है, जो nutrition पहुँचाती है, माइक्रो वैस्कुलर बोलते हैं उसको, capillaries जो होती हैं, जो बहुत पत्ली-पत्ली धमनिया हैं, वो ज़्यादा blood pressure की कारण फटना चालू हो जाती है, और वो जो माइक्रो वैस्कुलर डैमेज हुआ, मतलब लास्ट जगह तक खाना नहीं पहुँच रहा है, आपको साथ के साथ ये भी देखा गया है, कि erectile dysfunction देखी जाती है, और ये directly correlated है, कि वहाँ पे तो खून बहुत ज़्यादा जाता है, तो जैसे से microvascular damage होगी, erectile dysfunction है, ये cardiovascular risk में भी आती है, तो diabetes और hypertension दोनों में microvascular damage होती है, जिससे आपकी body में हर जगे nutrition नहीं पहुँच पाता, जिस तरह से पहुचना चाहिए, अब चुकिए ये चार vital organ है, सबसे पहले असर इन पे दिखता है, असर तो पूरी body में हो रहा है, कई सारे लोग हैं, जिनको back pain की अकसर problem रही है, पैर में दर्द होना रहा है, इन फाक्ट, कोलेस्टोल डिपोजिशन इस आपनिंग इन आर्टरी जिस टेकिंग ब्लद तो लोवर पार्ट रटी और जैसे उन्हेंने स्विच किया है, प्लांट बेस डाइट पे आए हैं, बादी में फैट की कंटेंट कम हुई है, फैट फ्रम यूर डाइट, खुद से करें, देखें उसको, आपकी दवाई पे डिपेंडेंस कम हो जाएगे, अदर्वाइज, यह तो बहुत बड़ी इंडस्ट्री हैं, और डॉक्टर नील, डॉक्टर एसल्टन, डॉक्टर माइकल गरिगर, यह तो चैलिंज के साथ बोलते हैं कि आप हमारे गाइडलेंस फॉलो करें, आपी डिपेटी इस रिवर्स हो जाएगे, खतम हो जाएगे, आपको दावा लेने के ज़रुवरत ने, इंसुलिन लेने के जरुवरत नहीं, किताब लिखे हैं, डॉक्टर सें, M.D. तो ध्यान दे, अगर आपको यह इंटरेसिंग लगता है, तो मैं चाहूंगा कि आप जाके, you can do your own research and also figure out, I'll be sharing the resources with you, I'm getting some comment here, तुरगेश पांड़ाई जी, Corn is also beneficial in diabetes, Corn means, क्या आपका मकई से मतलब है, ताब बताएं, हलाकि उसमें starch बहुत होता है, तो carbohydrates कम करने कोशिश कीजे, हरी फल सबजिया, green vegetables, leafy vegetables, fantastic, fruits, fantastic, but उसमें भी बहुत जादा मीठे वाले फल नहीं खाने हैं, Fiber and veg should be increased, absolutely should be increased, Balamurgan Varad Rajan is saying, my in-laws are diabetics, they are on glyptins, their sugar levels are in control sir, can they reduce the lesser drug like metformin in the future, देखे, ये तो दोस doctor के सलाह वाली बात है, so you have to consult your doctor, check with them, but for doing lifestyle changes, like reducing the amount of fat and sugar in the daily diet, that is in our control, so that is what I'll recommend that you can, and Balamurgan, go and check nutritionfacts.org, so I'll also put the link for all of you to go and visit, I'll also put the link for PCRM, there's so many diet and recipes there, but it's about taking control of what is going inside your body, right, as a society also we are feeding, so Dr. Greger even says to the extent that, disease do not run in the family, diets run in the family, how many of you have seen the movie, what the health, raise of hands, how many people have seen the documentary, what the health, Netflix, YouTube, how many of you have seen that, just let me know, does diabetes reverse in real, of course Russian, yes diabetes reverse is in real, that's proven, you go on the website, PCRM, PCRM, physician committee for responsible medicine, you will find many success stories of people who have reversed their diabetes, it's absolutely possible, I have met people in real life who have reversed diabetes, stopped insulin, stopped taking all medications, they're absolutely fine and normal, so it's a disbalance caused by high level of fat in your body, if you control that high level of fat, diabetes also comes in control and body slowly takes over, provided it's not type 1, if it's type 2, you can always do that, so how many of you have seen, what the health documentary, just let me know quickly, in the meantime, let me thank our audience today, chavi bhai, thank you so much, pushkar bhai, thank you, hope you'll enjoy the show today, chavi tiaghi ji, I answer the question, hi viki, sorab, durgesh panday ji, hi bala, thanks for joining, abhinakumar ji, kalsim ji, thank you so much, I'm so happy you like the topic, and I was also worried that why population wise, Pakistan is lower than us, but in terms of rate, it's featuring as number fourth country in the world, so that's deserving for me, so time for re-looking and introspection, hi bala, I'll continue to try mixing hindi and english both, chavi bhai, durgesh, thank you so much, iman ji, thank you so much, bala, so what I'm going to do guys, is I'm going to put the link for what the health documentary, which is on youtube and also netflix, kuch or science, some changes, kya kya hai, and joh resources ki, we'll also share that with you, so see you tomorrow with the new topic, milte hai hakal, tab tak take care of your thoughts, take care of your diet, take care of what is going inside our body, all right, so thank you Gautam, thank you Anchal for joining here, thank you everyone, and bye, take care, bye bye, bye guys